Hello guys, आपका स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं 13 feb को जो एग्ज़ाम हुआ है जीटी एंड एकेडमिक कैंडिडेट्स का। तो गाइज इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूं रिव्यू आज के एग्ज़ाम का। तो गाइज जिनका आज एग्ज़ाम हुआ है वो ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें, और जिनको आंसर्स चाहिए, रीडिंग की मैंने आंसर की अपलोड कर दी है और जो लिसनिंग की आंसर है वो भी इसके पीछे पीछे आ रहे हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सकें मैं कलेक्ट कर रहा हूँ आंसर्स, और जब 20 के आसपास हो जाएंगे तो मैं अपलोड कर दूंगा वीडियो। तो गाइस तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल को प्रेस करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो गाइस शुरू करते हैं आज के एग्जाम का रिव्यू। जो लिसनिंग थी आज की, पार्ट 1 जो था इजी था, part 2 was easy to average and part 3 was also easy to average and part 4 was easy. Overall अगर बात की जाए तो ईजी टू एवरेज थी इस बार लिसनिंग, क्योंकि इस बार MCQs जो हैं वह बहुत ज़्यादा आए थे, 15 MCQs आए थे इस बार एंड मैप इस बार नहीं आया था लिसनिंग में। तो गाइस अब बात कर ली जाए रीडिंग की, तो इसमें मैंने जीटी एंड एकेडमिक दोनों का कंपैरिजन कर दिया। रीडिंग में पैसेज 1 जो था एकेडमिक कैंडिडेट्स का इजी था, जीटी का easy, passage 2 academic easy to average, GT was easy, passage 3 was for academic average and for GT it was a moderate. अगर ओवरऑल बात की जाए, ओवरऑल वैसे मैंने लिखना भूल गया लगता है यहाँ, तो गाइस अगर बात की जाए ओवरऑल की तो एकेडमिक एंड जीटी की तो दोनों की ईजी टू एवरेज कही जा सकती है इस बार की रीडिंग। आगे बात कर ली जाए राइटिंग की, तो राइटिंग में इस बार गाइस आया है टेबल। एकेडमिक राइटिंग की बात कर रहा हूँ गाइस, इसमें पहला टास्क 1 आया है टेबल। इसके अलावा जो टास्क 2 आया वो है bad consequence of crimes in newspaper and TV, it should be restricted in some limit, agree और डिसएग्री। तो गाइज इसके अलावा मैं जीटी के राइटिंग की भी बात करूंगा। जीटी की राइटिंग में जो टास्क 1 आया वो फॉर्मल लेटर था। इसके अलावा जो टास्क 2 है वो आया है एग्री और डिसएग्री पर, government should impose tax on unhealthy food and promote healthy food, do you agree और डिसएग्री। तो गाइज ये रहा आज के एग्जाम का रिव्यू, और अगर आप आंसर्स चाहते हैं तो हमारे चैनल को कर दीजिए subscribe and don't forget to press the bell icon. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक good bye and thank you watching this video.